एक नई चर्चा में आप सकते समझे को कस्तित जब कोई साधक साधना करता है तो साधक का सबसे पहला पड़ा होता है विव्यक्ति का खान पान उठना बैठना सोना जागना विश्वास उसके बाद दूसरा प्राव पर अगर विक्ति जाए तो प्राणायाम से होता है लेकिन अगर आप योगिक भिध्याम दोगे यम नियम आसन यानि तीन के बाद प्राणायाम आ जाता है एक साधारन बात करें तो भोजन सुद्धता के बाद आपका वैठने की व्योफ्था के आप बैठ गए तो उसके बाद सबसे पहले आपको प्राणायाम करना है बहुत जादा जानकरी जिसको नहीं है योगिक भियाम को तो साधारन भासा मता रहा हूं कि प्राणायाम दूसरे आयाम है, दूसरे दर्जे का काम है अगर एक साधक को सबसे ज़्यादा किसी चीछ पर महतो देना है तो भूजन सुद्धता, अस्थान सुद्धता के बाद प्राणायाम पर देना पड़ता है जब तक आपका प्राणायाम सुद्ध नहीं होगा, अच्छा नहीं होगा, सही नहीं होगा तब तक आपको आने वाली सिद्धी नहीं प्राप्त होगी आपके जो भी सिद्धी है, जो आप प्राप्त करना चाहते है, जो चक्र आप जागरित करना चाहते है उन सब में बड़ी दिक्कत ही आएगी कि आपकी अतजाग्रित नहीं होगे और अगर जाग्रित भी हो रहे हैं तो कहीं नहीं कहीं भस जाएंगे जिससे आपको नाना प्रकार की समझ जाएं हो सकती है इसलिए कोई साधना करने से पूर्व प्राणायाम नितान दावश्यक है तो प्राणायाम है क्या स्वास को नियमानुसार अंदर खीचना उरत प्राणायाम कह लाता है स्वास कोो रुप करते रखना कुम्भग कह लाता है दथा स्वास को मियमता छोरना रेचक कह लाता है इसे पूरक गुम्भग रेचक पाड़ायाम कहाते हैं तीनों कुमला करें और प्राणायाम के साथ वन्द लगा देने से इसका प्रभाव कही गुना बढ़ जाता है और साधक के लिए ठीक रहता है या किरिया जब तक साधक के जीवन में चलती रहती है तब तक उसको साधना में किसी प्रकार का बाहर ही वह नहीं रहेगा कोई समस्या नहीं आएगी सबसे बड़ी समस्या जो भी दर्दित्यादी जो समस्या है जो कहीं भी चक्र कुंबलनी जाकर के पहुँजाती है उसका यही कारण है कि उव्यक्ति जो है प्राणायाम पर ध्यान नहीं दिया है और बंद भी तीन प्रकार के होते हैं आप सो पता मूल बंद उद्यान बंद और जलंदर बंद बंद का प्रयोग प्राणायाम के साथ किया जाता है तो पूरक के साथ मूल बंद कुंबक के साथ उद्यान बंद रेचक के साथ जलंदर बंद किया जाता है तो नियू क्या है प्राणायाम प्रारंब करते समझ सबसे पहले बाए नाग छिद्र से सुरू करना चाहिए बाए नाग से हवा खीचे पूरक हुआ रोग दे गुंभक हुआ और उसी स्वास को दाहिने नाग से छोड़ दे रेचक हुआ इसी तरह से उना दाइने नाक से स्वास को खीचना है, रोकना है, फिर छोडना है या एक प्रानायाम पूरा होगा दाइने नाक से हवा खीचते समय दाइने नाक खिद्र को बंद रखना है और दाइने से खीचते समय दाइने नाक को बंद रखना है और जब आपको स्वास रोक है दोनों नाक्षित्रों को बंद करना है तो इस प्रकार से हमको पूरक कुंभक रेचक करना चाहिए शीचना तथा छोड़ना यो छोड़ने के बाद रुकने तीनों का समय बराबर होंगा अता केवल कुंभक का जो समय हो चाउगुना समय रोकना होता है यानि कि आप जैसे स्वास ले रहे हो मालो आपमें 20 स्वास लिया तो फिर उसको 80 सिकेंट रोकना है और फिर 20 सिकेंट छोड़ना है तो हमको भी स्वास है कि बात समझ माद रही होगी आक्को तो प्रारायाम इस प्रकार से प्रारंब करना चाहिए। यदि आप किसी मंत्र के सहारे प्रारायाम का समय रखने चाहते हैं तो गायत्री मंत्र से उत्तम तरीका जैसे एक गायत्री मंत्र आपने स्वास को पूरक किया, चार गायत्री मंत्र कुंभक किया, एक गायत्री मंत्र के साथ रेचक किया यह सबसे उतन विधायं तो इस प्रकार से आप में मंतर के सहारे कर सकते हैं प्रारंग में थोड़ा कठना ही होती है लेकिन धीरे धीरे आप इस पे करऊगे तो आपको आनंद आएगा और फिर आप इसमें निपन हो जाओं प्रारंग करते समय पहले दिन से पाँच दिन तक एक प्रारायाम सुबह तथा एक प्रारंग सांपार करना है दूसरे उरने के बाद रुपने तीमों का समय बराबर होंगा अता कीमल कुंभक का जो समय हो चौगुना समय रोगना होता है यानि आप जैसे स्वास ले ले रहे वो मान आप मुझेस इस मेरें बिट सिक्ट स्वास ही दा, तो तो कुछ को आसी से बोखन है, तो तो कुछ को आसे किदा समना दें हो गया तो, तो तारायाम इस प्रकार से प्रारम करना चाहिए। अधिका शीन मंदर के सहारे पाराया होगा समय रखने मुझाते हैं तुम गारे त्रीमंदर के साथ रहे तक्तिया यह सब सो उत्यूं गिशा है तुम इस प्रकार से आपने मंदर के सहारे कर सकते पारम हो जोड़ा कपने होगे ऐल तं हिससाध्नीक सहारे फिक कर गको पाहन। होग तुम आपको आण। आनुद आएगा और दोन क्यूम करया बाराद को पालद करते सुब पहंदे द मुको थि मुद्य मुद्सन को अदे दिंतक द आज म्वद दिन तक्षिव गिसिवरं टरप करना चाल रहाय दोना देऊसक्षिर हिस्वर गिस्वर दिन तक थे दिन बाज करना है इसकी प्रकार हार पास में दी प्रारायाम को बनाते जाहिए जर असलों कि यांदे जब दस प्रारायाम बढ़ाते जाहिए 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 इस प्रकार से आप दो प्राडायाम करते हैं, तो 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 वास की इस जिसम्टे मोहथ द्वार अंद कु उंधी कुपा परहिगी तरकी जना जेसे हम बिरop मोन अंद लगाते को परगां शेट कुफित मुदैक्र कुपा परहर कुपा लगाना है ऑश्र देक हम वों भगिगे पषात कुब गान अंद लगाना है पहाझ को इतना समय रोका जाए। इतना समय तक मल गर बर अंद कुछ इंदि कहां को करकी locates के रखना है। अर्पूर की परक्मी तंदबुन स्वेस्टाप। अहरों पर व्ष्पास को तुराउजी प्रकासी प्रकासी प्रकाना स्वास को और नौन गंदुकू अर्प प्रास जोरती समय जबाप रेज़द करती हो। इतना समय आपू रोकना है उतने समय तकाप। अपना मूल जा को उन्दी कंड़कुस को परिखिमिच के रखना है उसी दाने की छोड़ना करे और जब विनकुल आप छोड़ देट तब जा करदी जब विनकुल स्रास्थ खतम हो जाती है आप दाय कुंभग में थोड़ करने देऊ तब जाकर छोड़ना तब रिखना है इस समय तक एक तुम का प्रियोग करना है तहार आए हम के सथ अगर आप बंद का प्रियोग करते हो तो द्वक्ति का मन पर नियंतरव होता है योग समार्व परवा आगे बढ़ता है जो हमारी उर्जा है जो गिद्दु भारा है जो उंकर उंसी है उससे दिशा में चलेजी इससे आपके सरीम उर्ट समस्यां की करिए कोई उर्जा पस रही है तो वेला संचालन मारत जो कुंदनी तक संचालन मारत उस प्रस सब तक अच्छों से चलने लगी तो हमको विश्वास है या दिग इससे आपको पसंद आई होगी पसंद आई उनकी क्या करने तके अवस्षर बताईए वोष्का साथ ऑीटर मागटित थे लोगष्का वोपस्पित वोगष्का वदखे वोबस्पित